हेलो दोस्तों मैं हूं सिधान नेमा आप देख रहे हैं मेना चैनल मिस्टर अकाउंट आज है पासथवा वीडियो इसे वीडियो में हम कुछ special points पढ़ेंगे जो की income and expenditure account बनाने में और balance sheet बनाने में काप आंगे ठीक है यह देखो donation, legacies, entrance fee, sale of old assets, sale of periodicals, endowment fund and payment of honorarium देखो यह जो जितनी भी चीज़े हैं यह आपको receipt and payment account में देखने को मिली ठीक इन में से कुछ चीज़े आपको payment side देखने को मिली और कुछ चीज़े receipt side देखने को मिली ठीक आप बात यह आती है कि हम क्या करते हैं मतलब सब्सक्राइब क्या करते हैं मतलब के बार दो दो चीज़े बनाती है पहला होता है income and expenditure अकाउंट और दूसरी होती है balance sheet ठीक अब अब यह बहुत confusing हो जाता है कि इन चीज़ों में से या फिर और भी जो चीज़े जोंकि कि recipient payment account में आई है इन में से किन चीज़ों को यहां transfer किया जाए और किन चीज़ों को यहां transfer किया जाई ठीक हम क्या करते हैं रड़ा सब्सक्राइब करते हैं और जो चीजे कैपिटल ने रिच कि होती हैं और सासी साथ नौन डिकरिंग निजर की होती है उनकों टांस्वर करते हैं बैलेंशीट में ठीक तो अब हम इनी पॉइंट में से यह साथ पॉइंट जो की बहुत इंपोर्टेंट है अक्सर आपको यह साथ में से कोई ना कोई सबसे पहली चीज डोनेशन देखना दोस्तों दो परकार की होती है पहली होती है स्पेसिफिक डोनेशन ठीक बीजडूर जो यह जो सपेसिफिक डोनेशन होती है यह डोनेशन किसी सपेशल परपस्स के लिए की जाती है पेज़नेंट संपहले के लिए ठीक कि बिल्डिंग मना लो आप लाइब्रेरी बना लो अपने एडूकेशनल और में ठीक यह वह वारी डोनेशन होती है तो यह वाली डोनेशन होती है वह डोनेशन कहां आती है बैलेंस शीट में क्यों आती है क्यों कि यह कैपिटल नेशर की है इसका revenue से डीजर की भी नहीं है और यह जो रहती है और रेकरिक हर्ण की है की हर साल है ठीक इसलिए इसको बैलेंस शी Keeping अक्ट में अकंद दिया है तो आप इसको लिख दीजिये कि यह można पहुत कुल गोंसाम कुछ हो में परराइब नियुकर ना में कर है । अब जैसे कि एक तो हेल्थ और्नाइजेशन है उसको मैं थोड़ा सा डोनेशन कर रहा हूं कि लोग आप और अच्छे से चला लेनर्स को ठीक वहां पैसों की कमी बढ़े थोड़ा मैंने डोनेशन देती है ठीक यह उस प्रकार की डोनेशन होती है एक जनरल डोनेशन रहती है यह अक्सर लोग की जाती है इंकम एंडी अचंट में यह रवेण्यों नेचर की होती है लेकिन यह जो रहती है यह एक परपस के लिए डोनेट की जाती है यह बाता है लेकर सीज का मतलब होता है यह यह प्रॉपर्टी यह तरह की कैश जो की जैसे अगर मैं मर गया ठीक तो जो मेरी मेरा मेरी प्रवपर्टी अगर में चाहता हूँ कि जब मैं मर जाऊं तो मेरी प्रॉपर्टी है वह पूरी पूरी इस और फिर्ग जाती है ठीक है और महां यह प्रॉपर्टी है कोई बेदिख हो जाएं तो यह क्या भी की कुछ भी मिला कोई पूरी अगर आई तो ये जो रहती है वो के रहती है रहती है에서 बढ़ी अब मुझ रहती है यह hen नहीं होती वार बार लिकर नहीं होती ठीक यह जाती है बैरेंशिप में अब सबसे इंपोर्टन पॉइंट इंट्रेंज्ट उस वाहें वह आपको नॉर्मली जो है वह दे देता हुं कि अप्रविग और व्यूंग आप देखो क्या वोता है जो इंट्रेंस की होती है कि अगर मैं किसी बी उ buffalo रेना चाहता हूं उस टाइम चोटी सी फीज जो कि मुझे से ली गई वो владalten सब्ची的时候 यहां से मैं बोल की तो लेकिन तो यह जरूरी तो नहीं कि वह एक ही प्रकार वहाँ कोछ एजूकेशनल कोच मंदर थे होते तो जो एजूकेशनल वाले ते होते हैं उनके लिए एंट्री होना इंडरेंज को Jog А jetzt on होती है उनके लिए इंडरेंज सी क्या हैило रिकरिंग में नियशन की है ठीक तो इसलिए यह कहां कैसी की जातीन driven के लिए यह यह पट्रेशानल ऑरिए संगि जो एजूकिसंट रहते हैं वह इसको लिखते हैं इंकम साइट ठीक और जो कुछ से अलग टैप के जैसे मंदिर हो गया मंदिर में इंट्रेंस वी होती है इसलिए अलग टैप की जो इंट्रेंस फी है वह अलग टैप से ट्रीट की जाती है यह तो हो गई अब मैं 12 के साफ से बता दूँ टो कि मुख में यह बात साफ साफ लिखी हुई है कि अगर एंट्रेंस फी में आपको कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी रहती है इन कॉश्चन आप क्या करेंगे इस इंट्रेंस फी को सम enormous we Drake करेंगे और इसको हर बार इंकर प्रडिंट्रेंचर अकाउंट में लिखेंगे यह बात töपि NBA कइसकी कर रहा हु करना पड़ेगा आपको कौशन क्या कोड़ी जो इंट्राइब स्वी जुत्मी भी वाटेवर उसको आपको कैपिटल फंड में एड कर देना है बैंशीट में जाएगी वह ठीक समझ गए अगर इनफॉर्मेशन दी है अलग से अब आती है सेल ओफ ओड़ असर्स मान लो मेरे पास एक 4000 रुपे का कूलर था ठीक एक और चारजार रुपे का कूलर था वो कूलर अब मैं बेचना चाहता हो ठीक और उसको मैंने बेचा तो देखो इधर क्या होगा मैंने 4000 का आइटम बेचा 6000 में तो मैं क्या करूंगा जो मेरी असर्थ है जो कूलर है तो मैं क्या करूंगा उस से जिसे में से मैंने 4000 का बेच दिया तो मैं क्या करूंगा बैलन तो मैं उस कॉलर के कॉलर मैं से 4000 करूंगा 6000 करूंगा क्योंकि जो कूलर था वह 4000 का था जो मैंने बेचा तो जो न्यू वैलेंशीट होगी उसमें आप क्या करेंगे 4000 कम लेकिए तो क्योंकि बेच दिया है नहीं तो क्या लेक देगे ठीक अब जीत हो गई इसकी 4000 और आये 6000 रुपे तो देखो ज्यांते हम क्या करेंगे 600ew मैंस करेंगे 4000 किम्फ क स्केया जरस बेच रहे थे तो कितना गेन हुआ कितना aconteceu- हम उस 2000 रुपय को लिख देंगे फिर इंकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में इंकम साइड और कैसे लिखेंगे कि प्रॉफिट ऑन सेल ओफ फूलर ठीक समझ गें इस चीज को कि अगर आप चार जार कीजी छह जार में बेच रहे हैं तो आप उस असर्ट को बैंट सेट जो कि अगर आप चार जार की चीज को तीन जाना बेच रहे हो तो हो सकता है लौस को अब क्या करेंगे यह जो एक हजर का वह लौस होगा तो आप उसको एक्सपेंडिचर साइड लिख देंगे लौस होगा तो एक्सपेंडिचर आइड और यहां प्रॉफिट वापेशने म आप अब आता है सेल ऑफ पैरियॉडिकल्स गाइस सेल ऑफ पैरियॉडिकल्स मतलब होता है वह चीजे जो की हर साल हर साल बेची जाती है जैसे हो गया रदी न्यूस्पेपर्स हो गया और बहुत सारे मादब कवाड़ा बगयरा हो गया इस्क्रैप्स ठीक वह गया यह पैर सब कुछ बेचता है जो भी खरा हो जाते है उनको तो क्या करेंगे वह बेचता है खराब वालों को तो वह क्या करेंगे इनका पूरा-पूरा पैसा है उस पैसे को को इंकम एंड एक्सपेंड़िश्या का है इनकमад एकसपेंड़िश्या को बिचनह के बाद में अनक हे ब्लभियस आतव्य पूरां आप को यह करेंगे उनh चार जार०ट को इंकुश warmth को इस नामें वीच आ जो भी आपे इंसर्ट के सांद मत डर्ना अगर आप करते तो भी आपको यह सब करना परता है लेकिन यह पैरियोडिकल वाली चीजे यह में नहीं लिखते हैं इसलिए आप क्या करेंगे इनको बेशने के बाद जितना पैसा आया उस पैसे को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करती है और क्या करती है इसको बैरेंशीट में लाइब्रेटी साइड सब्सक्राइब करती है इसके बारें मुझे भी जानकारी नहीं है लेकिन यह जो है वो सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करती है और अगर इसके बारें में पता चेली तो मैं आपको नेक्स वीडियो में पता दूगा ठीक यह हो गया इंडॉर्मेंट फंड यह कहा जाता है बैंशीट में जाता है लाइब्रेटी साइंड अब पैमेंट of Honoraryum मैं आपको Honoraryum को मतलब बता चुका हूँ पछले को वीडियो में एक तरह की फीस जो कि आप किसी Professional को देते हैं वह आपके औरनिव हिस्सा नहीं है लेकिन उस प्रॉफेशनल ने आपके को कुछ service provide किया है तो उस service के बदले में आप उसको पीमेंट देंगे वो कहलाता है करने उसको देंगे और सी ने ऑडिट किया आपके पूरी उसको ठीक अकाउंट को वह हो गया ऑनर एरियम यह तरह को पेमेंट होता है जो की रेवेन्यू नेचर का माला जाता है और इसको हम लिखते हैं इंकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में एक्सपेंडिचर साइट ठीक तरह का एक्सपेंडिचर साइट ठीक अब कुछ हां एक और छी छूट गई लाइफ मेंबर्शेप फी यहां तो आठाव वाइट वह है लाइफ मेंबर्शेप फी इस दो फी कैपिटल नेचर की मानी जाती थी यह नॉन ड्रकरिंग मानी जाती है भार लाइवार नहीं मिलेगी ठीक इसलिए इसको capital नेचर नमाना जाता है और इसको हम balance sheet में transfer करते है ठीक यह हो गई पूरी आटो पॉइंट्स का क्या किया जाता है लाइगा चीज़ का क्या चीज़िया जाता है अब देखो इन में से हां यह जो तीसरा और यह जो आजवा इन में एक चीज ध्यान से सुनना अगर इसको तो पक्का है तो capital नेचर का यह में जाएगा और अगर जैसे यह अगर कंडिशन दी है तो पता है क्या होगा आप इन दोनों का जो अमांट होगा कुछ भी जो भी होगा जैसे मालों यह लाइप में बड़ सिदी है तीन थार की तो आप क्या करेंगे इन तीन थार को बैंसीट में लग से नहीं लिखना है इनको capital fund जो भी है जितना भी है capital fund उसमें अड कर देना है ठीक जैसे capital fund दिया है प्लस करके एड लिख दिये और प्लस कर दी जाए इंट्रेंस फी और प्लस लाइफ मेंबर्शिप फी यह करना है आपको ठीक इनको अलग से लाइट नहीं लिखना लाइब्टी में कि बहई यह इंट्रेंस फी इतने की यह इतने का ऐसा नहीं यह दो चीजों के साथ बस ठीक है इंट्रेंस फी और लाइफ मेंबर्शिफ फी इन दोनों को जब भी अगर आप प्रेंशिप में ट्राइब करेंगे तो आपको इस तरह से करना है तो यह था 62 वीडियो इन में मैंने आपको नॉर्माल चीजे कुछ इस स्पेशल पॉइंट बताए जो की बहुत यूसफुल होने वाले हैं आगे के काम आगे की अकाउंट बनाने में ठीक और यह जो दो चीजे लिखी हैं कि सब्सक्रिप्शन और स्पेशल फंड काइस यह ज सिंबल सिंबल चीजे लेकिन इन दो चीजों में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन की रिए होती है जब इनको एड़स्ट करते हैं तब तो क्या होगा जो नेक्स वीडियो होगा 63 वा और 64 वीडियो उन वीडियो में मैं आपको इन दोनों को एक करके एक्स्पेल पूरा कमेंड कीजिए ज्यादा से ज्यादा सब में शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू गाइस वा ग्रेट डेए